जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नए वीडियो में। दोस्तों, आरपीएफ के अंदर वैकेंसीज निकलने वाली हैं कांस्टेबल और एसआई की। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जो कांस्टेबल की जो वैकेंसी निकलेंगी उसके बारे में जो भी चीज़ें थी वो हमने पिछले वीडियो में समझी थी। और आज हम देखेंगे कि जो सब इंस्पेक्टर की जो वैकेंसीज हैं वो कब तक निकलेंगी, इसके अलावा जो एक्स सर्विसमैन के लिए उसमें क्या क्या चांस हैं। तो दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएँ और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि इसका ऑर्डर अभी जारी कर दिया गया है और मोस्ट प्रोबेबली नवंबर या दिसंबर के महीने में कांस्टेबल और एसआई की वैकेंसी दोनों एक साथ निकल जाएंगी। तो दोस्तों, इसमें जो नोटिफिकेशन में है दोनों में ज़्यादा अंतर नहीं है, कुछ एक चीज़ों का अंतर है जो हम आज समझेंगे। अदरवाइज़ जो कांस्टेबल और जो एसआई का जो नोटिफिकेशन है लगभग सेम ही रहता है, बस कुछ एक चीज़ों में उसमें डिफरेंस होता है। दोस्तों, बात करें जैसे पे लेवल की, तो यहाँ पर जो एसआई की पे लेवल है वो पे लेवल सिक्स में वो आता है पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ बेसिक। इसके अलावा जो भी रेलवे के अलाउंसेस हैं वो सभी उसको मिलते हैं। इसके बाद बात करें जो लास्ट जो रिक्रूटमेंट हुआ था 2018 में, तो उस टाइम के ऊपर टोटल वैकेंसी थी ये लगभग आपकी 1100 के आसपास थी, लेकिन इस रिक्रूटमेंट को काफ़ी टाइम हो गया है, लगभग पाँच साल हो गए हैं, कोई रिक्रूटमेंट नहीं हुआ है रेलवे फोर्स का। तो इस बार उम्मीद है कि ये वैकेंसी इसमें ज़्यादा होंगी। बात करें एक्स सर्विसमैन के कोटे की, तो जिस प्रकार से कांस्टेबल में टेन परसेंट कोटा रिजर्व है, उसी प्रकार से आपका एसआई के लिए भी टेन परसेंट कोटा रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए। एज रिलैक्सेशन देख लेते हैं कि यहाँ पर 20 से लेकर 25 साल तक नॉर्मल जो कैंडिडेट हैं उनकी आयु रखी गई है। एक्स सर्विसमैन को इसमें छूट है, जो भी उनकी प्रेजेंट एज है उसमें से उनको अपनी सर्विस को माइनस करना है, प्लस जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी के एक्स सर्विसमैन हैं उनको तीन साल और माइनस करना है, ओबीसी को छः साल और माइनस करना है, और एससी एसटी कैंडिडेट्स को अपनी प्रेजेंट एज में से सर्विस को माइनस करके आठ साल को और माइनस करना है। दोस्तों, बात करें सर्विंग सोल्जर्स की, तो इसमें सर्विंग सोल्जर्स भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें ये बताया गया है कि जब आपका डीवी होगा यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस टाइम आपको एनओसी प्रोड्यूस करनी होगी। तो अगर हम मान के चलेंगे अगर दिसंबर तक इसका नोटिफिकेशन आता है तो इसका जो डीवी होने में लगभग छः महीने आराम से लग जाएंगे। तो यानी कि अगले साल यानी 2024 में जो भी अक्टूबर नवंबर तक रिटायर हो रहा है या जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तब तक वो अगर एनओसी प्रोड्यूस कर सकता है तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज जो 2024 में जून जुलाई तक रिटायर हो रहे हैं वो तो डेफिनेटली इसमें आराम से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अभी बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएशन मांगी गई है और कांस्टेबल में आपने देखा था कि 10th पास जो भी लोग थे वो अप्लाई कर सकते थे। अप्लाई करने के लिए जैसे पहले जब 2018 में वैकेंसी आई थी तो इंडियन रेलवे की साइट पे जाके अप्लाई करना था, लेकिन अभी ये जो रेलवे है ये दूसरी कंडक्टिंग एजेंसी से वो एग्ज़ाम जो फर्स्ट फेज़ है वो कंडक्ट करवा रहा है। तो वहाँ पर किस प्रकार से अप्लाई करना है ये हमको पता लगा जब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा एक या दो महीने बाद, तब आपको पता लगेगा कि किस प्रकार से इसमें अप्लाई करना है। दोस्तों, बात करें फ़ीस की, एक्स सर्विसमैन के लिए इसमें दो सौ पचास रुपये की फ़ीस रखी गई है। दोस्तों, अभी समझते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले इसमें सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद पीईटी, पीएमटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। सबसे पहले बात करते हैं सीबीटी की। तो सीबीटी में कोई डिफरेंस नहीं है, जो आपका कांस्टेबल का सीबीटी है सेम वही सब्जेक्ट होंगे, उसी प्रकार से आपके मार्क्स होंगे। लेकिन फ़र्क इतना ही है कि जो कांस्टेबल का आपका सीबीटी होगा उसमें जो लेवल होगा वो थोड़ा कम होगा, यानी कि टेंथ लेवल के उसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और यहाँ पर जो एसआई के लिए सीबीटी होगा उसमें जो क्वेश्चनों का जो लेवल है वो थोड़ा ज़्यादा होगा, यानी कि आपको टेंथ से अबाउ लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, थोड़ा सा टफ होगा। इसके लिए वही जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन होंगे पचास मार्क्स के, अर्थमेटिक के पैंतीस क्वेश्चन होंगे पैंतीस मार्क्स के, और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के पैंतीस क्वेश्चन होंगे पैंतीस मार्क्स के। इस प्रकार से टोटल आपके एक सौ बीस क्वेश्चन होंगे जो कि एक सौ बीस मार्क्स के होंगे, और इसके लिए समय मिलेगा आपको डेढ़ घंटा, यानी कि नब्बे मिनट। इसमें वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग है। हिंदी इंग्लिश के अलावा आप बाकी फिफ्टीन लैंग्वेज में ये जो एग्ज़ाम है इसको अटैम्प्ट कर सकते हो। सभी क्वेश्चन हैं ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, आपको चार या पांच विकल्प दिए होंगे जिनमें से आपको एक चूज़ करना होगा। दोस्तों पीईटी यहाँ पर भी माफ़ है एक्स सर्विसमैन के लिए। हालांकि पीईटी में थोड़ा फ़र्क है, जो भी कांस्टेबल की पीईटी होती है और जो भी एसआई की पीईटी होती है, दोनों के अंदर जो टाइमिंग का और इनका रेस का थोड़ा फ़र्क है। लेकिन एक्स सर्विसमैन को तो वहाँ भी एग्जेम्प्टेड थी, और एसआई में अगर वो अप्लाई करता है तो यहाँ भी उसको किसी प्रकार का फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं देना है। हाँ, एक्स सर्विसमैन को पीएमटी देना पड़ेगा, उसको जो हाइट और चेस्ट का मेजरमेंट उसमें देना होगा, और एरियाज़ के हिसाब से उसमें छूट है। तो जो भी गढ़वाली, गोरखास, मराठास, डोगरा ये सब हैं, इनको इसमें छूट मिलेगी। दोस्तों बात करें कट ऑफ की, तो जो लास्ट में जो पिछला इसका जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो एक्स सर्विसमैन की जो कट ऑफ रही थी एसआई के लिए वो लगभग 62 मार्क्स की रही थी ग्रुप ए के लिए। ग्रुप ए और B C D E F का मतलब यह है कि ये जोन्स में डिवाइडेड होता है, तो आप जिस जोन से अप्लाई करते हो उस आप किसी पर्टिकुलर एक ग्रुप में आते हो। जैसे इसमें दे रखा है कि ग्रुप ए के लिए ये जोन है, ग्रुप बी के लिए ये जोन है, तो आप अपने जोन से जब अप्लाई करते हैं तो आपके जोन की जो कट ऑफ है वो अलग बनेगी। तो लगभग सभी जोन्स की मैंने चेक की है, तो आपकी जो एक्स सर्विसमैन की कट ऑफ है वो सिक्सटी टू सिक्सटी वन मार्क्स की ही रही है लगभग सभी जोन्स के अंदर। तो अभी हम मान सकते हैं कि टोटल 120 नंबर के जो क्वेश्चंस आएंगे, आपका पेपर आएगा, उसमें से साठ बासठ नंबर की कट ऑफ रही थी, यानी कि आपका 50 परसेंट की आप कट ऑफ रही थी। तो इस हिसाब से आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको जो नेक्स्ट जो प्रिपरेशन करना है वो किस प्रकार से करना है। दोस्तों बात करें जॉब लोकेशन की, तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं कि रेलवे के अंदर जोन्स होते हैं, तो जिस जोन से आप अप्लाई करोगे आपका जो सिलेक्शन होगा उसी जोन में होगा और आपको उसी जोन के अंदर आपको पोस्टिंग मिलेगी। लेकिन रेलवे के जोन्स काफ़ी एरिया कवर करते हैं तो ये आप अप्लाई करने से पहले देख लेना कि आपका जो जोन है उसमें कौन सा एरिया कवर हो रहा है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपके जोन्स में खाली आपका स्टेट ही कवर होगा, हो सकता है आपके दो या तीन स्टेट भी कवर होते हैं या चार स्टेट भी कवर होते हों। तो उस हिसाब से आपको अप्लाई करना है कि आपको अपने जोन्स का पूरा जो है नॉलेज होना चाहिए, उसके बाद ही अप्लाई करें। तो दोस्तों ये थी सारी जानकारी RPF SI के बारे में। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहे मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।